देखने को मिलेंगे जिसमें कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं है यानि सभी 150 कोश्चन्स आपको आटेम्ट करने हैं याद रखें बहुत सारे लोगों को आदत होती है कि कुछ कोश्चन्स वो छोड़ देते हैं जो नहीं जान रहे हैं रेल्वे बैंकिंग में चुके निगेटिव होता है तो ये हैबिट होता है आप ये दियार रखें कि आपको सभी 150 कोश्चन्स आटेम्ट लेने हैं चाहे आप जान रहे हैं चाहे नहीं जान रहे हैं लेकिन सबी questions को आपको हल करना है लेकिन क्या आपने कभी analysis किया कि questions का pattern क्या है किस तरह के questions आ रहे हैं कितने बहुत tough questions होते हैं कितने questions बहुत आसाल और कितने questions मीडियो का level के होते हैं अगर हमारे हैसाब से आप पूछेंगे तो कम से कम 60 questions ऐसे होंगे जो एक बार आप देखेंगे बना लेंगे roughly और अगर इसे range हम कीजें तो 60-80 questions आप देखेंगे और बना लेंगे हमारे हिसाब से थोड़ी सी भी आपके तयारी अगर रहेगी तो 60-80 के range में इसे questions दिखते हैं उसके बाद कुछ questions लगबद 30 ऐसे questions होंगे जो बनने वाले होंगे थोड़ा सा आप सोचेंगे, थोड़ा दिमाग लगाएंगे आपके study है, आपने इस पर काम किया है topics बढ़ा है आप ऐसे questions को बनाएंगे लगबग 20 questions ऐसे होंगे जो बहुत tough होंगे जिस पर आप टाइम लगेगा आप काफी मंधन करेंगे एक बार काटेंगे, फिर सही करेंगे ये सब चलेगा 20 questions ऐसे होंगे जो बहुत tough होंगे जिसमें statement based questions बहुत tough होते हैं विशेशकर history से, geography से और current affairs के भी कुछ questions इस तरह के जिख सकते हैं तो roughly मोटे तोर पे हम कहें तो बहुत tough, बहुत tough 20 questions आपको मिलेंगे मेडियोकर लेवल के 30 questions हो सकते हैं और 60 से 80 questions आप कैसे होंगे जो एक बार में आप देखेंगे संभावत हैं अगर आपने study किया है तो आप बनाएंगे इसमें 10 mathematics के भी questions होंगे जिसमें से कम से कम 4-5 questions बनने वाले होते हैं आप थोड़ा सा भी application जानते हैं तो आप बनाएंगे मेड के बहुत सारे students जो expert हैं वो सभी 10 भी बनाते हैं हमने इसी को ध्यान में रखते हुए सबसे आसान category के 10 questions को आज एकठा किया है कि सबसे आसान 10 questions अगर देखें तो वो किस तरह के questions होंगे जिसे हम कह रहे हैं कि आप देखेंगे और answer करेंगे और 10 most सबसे toughest questions कौन होंगे आपको ये पता चलेगा कि इस तरह के questions अगर आएंगे तो हम किस तरह से attempt लेंगे एक बात और पांचमें options के साथ आपको ये सारे questions मिलेंगे यानि BPSC का एक विशेश pattern बन गया है जिसमें पांचमें option भी होता है जिसमें लिखा होता है एक से अधिक या none of the above यानि ये पांचमें option दरसल दो options के साथ होता है हम कहेंगे कि BPSC का question 6 options के साथ आता है anyway पांचमें options पे आपको ध्यान रखना है ये भी काफी confuse कराता है चुक्क कहीं बार एक answer आप जान रहे हैं लेकिन लग रहा है कि दूसरा भी हो सकता है तब आपका पांचमें options की तरफ ध्यान जाएगा चुक्के more than one answer can be correct ये पांचमें option में लिखा होता है तो ये थोड़ा सा confuse कराता है और चार-पांच questions आपके गलत करा देता है ये पांचमें option तो ये भी आपको practice जब करेंगे उससे इस problem का removal काफी हद तक होगा चलिए आज जो सबसे 10 आसान questions हमारे हिसाब से पिछला exam जो हुआ दिसंबर में 16 दिसंबर 2018 को उसके 10 सबसे आसान questions अभी हम आपको निकाल के दिखा रहे हैं आपको लगेगा कि yes ये हम देखते और इसे tick करते देखे पहला question जो आया इस category का जो सबसे आसान category का question था वो 14 number question देखें ये B set का question है याद रखें यहाँ पर जो tick किया हुआ है उस पर आप ध्यान नहीं देंगे चुके ये किसी student का question है अपने हिसाब से इस student ने tick किया है इसमें गलस सही हो सकता है तो इसे आपना देखें question को देखें 14 number question में देखें लिखा हुआ है किस अस्तान पर आदिवासियों ने अंग्रेज़ों इस खिलाफ विद्रोग किया ये मेरे इसाब से बहुत आसान question था चुके आप BPC के तयारी कर रहे है तो आप जानते हैं कि पंजाब, सिंध और काटियावार में आदिवासी नहीं रहते बिहार में आप जान रहे हैं मात्मा गांदी का भारत में पहला सत्याग्रह कौन सा था मात्मा गांदी पर कम से कम तीन चार questions रहेंगे ही रहेंगे और हर कोई जानता कि मात्मा गांदी का पहला सत्याग्रह चंपारण में था उन्हेसो सत्रे का आंदोरन चंपारन सत्याग्रह मात्मा गांदी का भारत में पहला सत्याग्रहता उसके बाद दूसरा कोश्चन अगर देखें तो आप 34 नंबर कोश्चन है यहाँ पर आप गौर करेंगे कि 34 नंबर कोश्चन में आविर्ती की इकाई ना पा जाता है किसमें यहाँ इसका यूनिट पूछ रहा है हर कोई जानता कि आविर्ती की यूनिट हर्ड्स है अधिकतर लोग जानते हैं और जो नहीं जान रहे हैं फिर हम कहेंगे कि यह आपका मिस्टेक है इसे आपको जानना चाहिए हराल में उसके बाद देखिये एक तालीस नंबर कोशिन नेक्स्ट अगर देखते हैं विदुत्-शक्तिक की काई तो एलेक्ट्रिक पावर पावर का वाट होता है शक्तिक काई वाट यह भी एक आसान कोशिन था इस बार साइंस बहुत आसान कोशिन आए और आसान कोशन्स ही आएंगे सांस सांस से इस्पेशली 97 उसके बाद देखें अगर नेक्स्ट तो आसान कोशन्स की सिरीज हम आपको दिखा रहे हैं 97 को अगर आप देखें तो इसमें भी कोशन ऐसा था जो बनने वाला था और चंपारन पर ही महात्मा गांधी से रिलेटेड कोशन है हम फिर से आपको कह रहे हैं कि महात्मा गांधी से कोशन्स 3-4 आएंगे अब ये कोशन्स अगर आप महात्मा गांधी पढ़ेंगे और बिहार का एक्जाम दे रहे हैं तो ये भी आसान कोश्चन था, उसका next देखिए hundred number कोश्चन, किसने कॉंग्रेस के पहले मंत्री मंदल करने ते तो किया, most simple कोश्चन, आप बिहार special पढ़ेंगे ही पढ़ेंगे, पढ़ना ही है, आपको बिहार में पहला गॉवर्मेंट उन्हेसर सैंटिस में जब बनी, श्र रखेंगे, लेकिन वो इंडिपेंडेंट पार्टी के थे, यहां पर पूछ रहा कि कॉंग्रेस मंत्री मंदल, तो श्रीकिशन सिंग के इंकार करने पर, मुहमल यूनस ने बनाया था, उन्हेसर सैंटिस में सरकार, वो पहले मुख मंत्री थे बिहार के, लेकिन कुछ दिनो योजनायोग से पहले questions regular आते थे, अभी भी BPSC में, इवन मेंस में भी इस बार भी आ गया, full question योजनायोग पर, तो योजनायोग का ही transformation है, नितियायोग, योजनायोग अब समात हो चुका, उसके पर नितियायोग आया है, full form पूछा है, तो नितियायोग जैसे ही आप पढ objective बनाते हैं, उसका ये benefit है, बहुत सारे questions one liner type के होते हैं, एक line में जो GKGS के बहुत सारे guide books होते हैं, one liner, उसका पढ़ने का ये lab है कि इस तरह के questions बनते हैं, तो हम जानते हैं कि भारत में चीनी है कटोरा उतर परदेश है, यहाँ पर रियाद रखे कि चीनी मिले सरवादिक म आराष्ट में हैं, लेकिन तरवादिक उस पादन में उतर परदेश और चीनी का कटोरा भी उतर परदेश, आप जानते हों कि वर्ल्ड कंटेक्स्ट में ब्राजील को शुगर बॉल कहते हैं, उसको नेक्स एक सो पचीसवा question अगर आप देखें, नेक्स जो आसान कोशन की स अस्तित्यू में आया, तो किसी भी राजी का आप PCS दे रहें, तो उस राजी के बारे में तो हिस्ट्री, भोगोल, राइनिती विग्यान, जीके, तो आप पढ़ेंगे ही पढ़ेंगे, तो हम जाते हैं कि राजी का निर्मान और करेमश है, उसका वर्तमान अस्तित्यू हम हर राजी का पढ़ना होता है, तो हम जानते हैं कि जारखंड अलग होने के बाद बिहार अपने वर्तमान अस्तित्यू में आया, तो कम अलग हुआ, ये भी हमी जानना चाहिए, आसान कोश्चन तो सन 2000 में, 2000 में ये बिहार से अलग हुआ, आसान कोश्चन का स्रीज 10 अभी आपने देखा, अगर आप देखें तो ये सारे कोश्चन्स आप से बनने वाले थे, इसे बनाना ही होगा, अगर इसमें से आप कुछ कोश्चन्स नहीं जानते हैं, तो ये आप जान ले कि ऐसे कोश्चन्स आपको हर हाल में जानना होगा, अब आए वो 10 कोश्चन्स देखत जाता है लेकिन हम बात कर रहे हैं एक सामानी करन कर रहे हैं साधारंत है जो टफ कोशन्स थे बीप सी 64-विए के एक्जाम में जो 16 दिसंबर को हुए 2018 में उसके 10 कोशन्स इस प्रकार थे देखिए अगर इसका पहला कोशन्स देखें जो टफ कोशन्स के सिरीज का हम निकाल र तो नरम दल के आप आरंबिक राष्टवादी को अगर देखें कांग्रेस के तो वो विरोध तो करते थे लेकिन उनके साथ अंग्रेज़ों के साथ उनका उठना बैठना भी था दादा बाई नरोजी जैसे लोग या फिरोस चामे था गोपाल कर्शन गोखले ये सब नरम कोशन ये वाइट मैन बर्डेन करके आगया ये ऐक फ्रेज है वाइट मैन बर्डेन ये बिटिश लेखक रोडियार्ट क्रिपलिंग की बुक ही है वाइट मैन स्बर्डेन और ये फ्रेज भी है जिसका उदेश होता है कि गोड़े लोग किस तरह से विकास चील या पिछड सिना का यह कोड है और उसी सम्भधित है, लेकिन एक्जाम में यह कोड़् है, शाधी लोग जान रहे होगÑ कि साजिधनरन सिना का यह कोड है, उसका को साथ रिमबर कोड़ कोड़ देखें, तो देखें यह भी कोड़ थोड़ा सा लग था अब यह लिकवर शराब से related question है आप पूरा पढ़ ले तो आपको लगया कि यह question भी काफी tough था लेकिन चुक्क आप BPSC दे रहे हैं तो इसका answer आपको BPSC जादा close भी था तो अधिकतर लोगों इसे बिहार मा रहा है लेकिन यह tough question था उसके बाद अगर next question आप देखें चववन नंबर question तो यह current का question था current के questions tough और आसान दोनों category के आएंगे लगबग 25 questions यह उससे भी आदिक हो सकते हैं यहाँ पर mobilize your city समझा होता किसे क्या गया तो यह question हमारे हिसाब से भी tough था लेकिन current के जो पढ़ते हैं उनके लिए शायद आसान रहा हो next अगर ह जब हम लोगों ने बाद में इसे search किया तब इसका answer है यहाँ पेपर में जब अखबार में इसका cutting आया होगा तब लोगों ने देखा होगा कि इसका answer यह है लेकिन जिन लोगों ने जो अखबार नहीं पढ़ते हैं उनके लिए यह question काफी tough था next 88 number देखिए अगर question तो tough question क इसके चेड़ी में next यह कह रहा है कि दिसंबर 2017 में से फरवरी के बीच का 4G signal पर कुछ report आया था इसमें पहला position दिया गया था यह question हमारे हिसाब से भी tough था लगए यह सब अखबार पेपर को जो पढ़ते हैं वो ही बना सकते हैं उसके बाद देखिए 91 अगर देखें 91 अग जो निर्मान हो रहा था उसमें इतने लोग काम कर रहे थे किसने यह कहा है यह question बहुत tough था इसमें आयो के हिसाब से William Finch इसका answer है यानि C इसका answer है तो question यह काफी tough था हमारे हिसाब से और अगर दूसरा question देखें 133 अगर देखें जो हमारे हिसाब से tough था तो बारहमी पंच परशी उजना में कहे रहा कि किर्शी और उसे सम्मंदित जो 4% से ही answer है यह भी question हमारे हिसाब से tough था उसके बाद 142 number question देखें यह कहे रहा कि 178 का जो budget आया उसमें क्या नहीं था तो यह question बहुत tough नहीं आपको लग रहा होगा जो लोग budget को समझ रहे थे या बार बार उनो क्या कितना है यह question इसलिए tough है कि बहुत close इसमें दिया गया है बहुत option close दिया है तो यह question भी काफी tough था तो अगर कुल मिला कर हम देखें तो यह questions जो 20 हम लोगों ने देखा 10 बहुत आसान थे और ऐसे आसान questions 30-40 आपको दिखेंगे 60 तक ऐसे questions हो सकते हैं जो questions आप देखें वाले हैं जो हम लोगों ने भी 10 देखा ऐसे 10 और questions हो सकते हैं जो tough होंगे जो आपको सोचने पर मजबूर करेंगे तो कुल मिला कर 20 questions बहुत tough होंगे 10 math के भी अगर आप मिला लें जो math में कमजोर है तो 30 questions आपको ऐसे होंगे जिस पर आपको काफी काम करना चाहिए और समझ आज तब आएगा जब आप 115 का score करेंगे चुकर एक बहुत important पक्ष कि आयोग बहुत सारे questions के answer बदलेगा और कुछ questions को delete भी करेगा ये BPSC का एक pattern बन गया है कि BPSC हर साल अपने 150 questions में से जब model answer देता है तो उसमें विवाद होता है और विवाद होने के बाद जब वो correct करक पिर से model answer देता है तो बहुत सारे answers बदले हुए होते हैं साथ ही कुछ questions delete भी कर दिये जाएंगे जो बहुत विवादासपद हैं जिनका answer clear नहीं है इस बार ऐसे तीन questions थे जो questions ही delete कर दिये गए यानि 147 में marking आपका किया गया और लग भग 13 questions ऐसे हुए जिनके answers बदल दिये काफी सारे questions ऐसे हुए जिनके answers बदल दिये गए और तीन questions delete ही कर दिये गए यान 147 questions पे आपका evaluation हुआ ये सब चलेगा मतलब ये कि 110 से 15 के बीच आपके scores होने चाहिए तब आप 100 प्लस 105 के आस पास general male के लोग अपने scores मान कर चलेंगे तो ये evaluation है धियान आप रखें कि tough और questions का संगम दिखेगा कुछ questions mediocre होंगे और काफी सारे questions आपको confuse कराएंगे जिसमें ऐसा भी हो सकता है कि आप जाने हुए questions गलत करें तो इससे हमें बचना है revision ही इस तरह के समस्याओं का उपाय है टेक क्या